मुझे गुरूप मिला है वो है पाकिसान administrative services तो definitely the name shows के मैंने administration के अंदर जाने है और administration के अंदर जितने भी एक district level पे administration है वो उसको मैंने परसू करने है इंटर्वी समय शाज कही ऑर और बहु ज्यादें अिस स्ट्टेद्स के सीस्टार menua कि इप एकजैम कर लेते हैं और समय पर इंटर्वुयू में भडाते हैं और आपने इस तरह कहा है कि subject बहुत important है और आपको अपनी personality के हिसाब से स्किल सेट के साफ से सब्जेक्स चूज करने चाहिए तो optional subject चूज करने का क्या criteria होता है और क्या strategy अपनानी चाहिए कोई एक specific message जो CSS aspirants को आप देना चाहेंगी वो आप जरूर हमारे aspirants को दीजे या तो आप CSS की तैयारी का सोच रहे हैं या फिर आपने CSS की तैयारी शुरू कर दिया है तब ही तो आपने इस वीडियो बेट लिक किया है Welcome to CSS Unofficial और मेरा नाम है जुनेद आरफ और आज आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं बशारत शाह से एक ऐसी स्टुडेंट के जिन्होंने CSS का इमतिहान क्लियर किया है इनकी स्टोरी जानेंगे सो सबसे पहले बशारत वेल्कुम टू CSS Unofficial तैंक यू अपने बारे में थोड़ा सा हमारे व्यूर्स को बताईए और मुझे भी बताईए किया परस्नेलिटी टाइपस हैं और किन-किन रास्तों से गुजरत के आप जह वो यहां तक पहुंचीज़ आपने बता दिया के मेरा नाम बशारत चाहे मैं KPK से बेलॉंग करती हूं और KPK में में डिस्ट्रिप्ट बटरग्राम से बिलॉंग करती हूं यह एक ऐसी जगाए जहां पर ना सिर्फ फीमेल एजुकेशन कमें बलके मेल एजुकेशन भी इटसेल्फ बहुत ज्यादा कमें लिट्रेसी रेट इस होल बहुत ज्यादा कमें तो इस प्लेस से मैंने ए प्रॉसस जेनरेट की और तुड़े आइं यह लैंड़े इन माइं डिजार पर पाकिस्तान एड्मिनिस्ट्रिटिव से बारे में मजीद तो आगे बात करेंगे लिकिन मैं जाना चाहूंगा कि जिसने आपने बताया के KPK से आपका तालोक है तो वहां पर एक स्टिग्मा इ इसे लेकिन बरे ऑफ ज़यादे लेकिन जो मेरी अपनी इमेज है वह इस रिगार्ड बहुत जयादा ऑप्टिमिस्टे वहां गल्स एक आप़र किया जाते हैं अदर उनको यहां बिलकुल सब्सक्राइब बहुत अच्छा है कि जो कर सकती हैं और मैं उसकी और दिविंग ए अगर उसको अगर में बहुत स्यादा प्रिसाइस कर दूं तो मेरी स्कूल लेवल पे था क्योंकि मैंने बैसिक एजुकेशन जब ली तो आपकी अडिस्टाइनिंग डिवेलिप हो जाती और मेरी जो इंस्पिरेशन थी वो मेरी अल्डर सिस्टर थी शी ट्रैक्ट सीएसेस बैक इंटू तूजन थर्टीन तो उस वक्त मेरे सामने एक एजेंपल थी के हां एक ये भी एक दोमेन है जिसमें आप एक्सेल कर सकते हो और जो मेरी परसनल इंक्लिनेशन थी वो एड्मिस्ट्रेशन की तरफ थी तो उनको देख के मेरे उसी वक्त ये मेडिकल की तरफ लेकिन आफटर देट जब मैंने ग्राजुएशन को कम्प्लीट कर दिया तो मैंने स्विच किया दुबारा अपने जो डिजाइड मेरी गोल था मेरी इंस्परेशन थी और आज मैंने अलहम्दुलिल्ला में उसमें सक्सेस्फल हूं और मैंने अपना गोल अचा आपने जिस तरह बताया कि बच्पन सही अपने गोल अपना सेट कर लिया था कि आपने सीएस करना है और ऐसा हमारे मौशरे में बहुत कम होता है क्योंकि बच्छे बहुत बड़े हो जाते हैं और उसके बाद तक उन्हेंने भी पता होता है कौन सी फिल्ड और अडॉ इसेफिकली कितना रोल प्ले करती है आके इसेटियंक लिक्राइण में वर्टके सवामारे मिल्यूब गरती है आपकी प्लानिंग के अंदर प्लैनिंग को अचीव करने के अंदर एपने इसमिली मिन आपको बताया कि मैं मौल्डर शिस्टर वास माई इंस्पिरेशन फॉरस क्योंके उन्होंने बैक इन 2013 शी क्रैक्ट और अनफॉर्चुनेटली शी फ्लंक्ट इन सब्जेक्ट लेकिन उसके बाद इन माइंड के मैं उस चीज को परसु करने और क्योंके मुझे अपने उपर जो थी वो इतनी ट्रस्ट थी इतनी मेरी डेडिकेशन उस चीज के लिए थी कि मैं उस चीज को अचीज कर ले थी क्योंके बहुत सार ऐसे जो आपको खुद लेने पड़ते हैं एट सम लेवल जाके क्योंके मैंने जब अपनी ग्राजुएशन कंप्लीट की उसके बाद मैंने डिसें लिया कि मैंने लाहूर आने अब इसमें जो पॉजिटिव चीज थी वो थी मेरा फैमली कर सपोर्ट सिस्टम वहां से अप्सक्राइब किया मॉरली फिनेंशली जितना भी वह कर सकते थे और उन्हें ने मुझे लाहूर बेजा लाहूर में मैंने स्टेक या मैंने वहां पर तयारी की और यहां से ही मैंन पॉजिए पर ने मैंने से एदिए बिदेश कर लें तो यहां से उप्सक्राइब करें लिए जाना भरता है और यह जो कॉमन थाएं कि अपर नहीं पर रहे हैं अगर आप थाव रहे हैं तो आपने री एक रहें पर एक पर यहां से नहीं पर दोदेख हैं जिसमें आफकोर इस इंसान थाख जाता है लेकिन हर प्रोसेस के स्टार्ट करने से पहले एक थौट होती है तो वह एक थौट होती है जो इनसान को इस बात में मजबूर कर जेती है कि इतना लंबा जो प्रोसेस है वह उसको गुजार ले और इंडियोर कर ले अच्छा सुसाइटी के अंदर हम हमें जो सबसे इंपॉर्टन चीज होती है वह होते है हमें एक लिट्राइट परसन होने है अब वह पुलिटिकली लिट्राइट हो सोशली लिट्राइट हो जिस तरह भी हो तो जब आप एक मैंटली एक लिट्राइट परसन होते हो तो आप साइटी को अब्जर्व करते हो तो same was the case with me, I was a very socially observant person, मैं देखती थी society के अंदर किस तरह की चीज़ें हो रहे हैं, कुछ ऐसी थी जिसके ओपर थोड़ी से disappointments होती थी तो individual level मेरी थोड़ प्रोसेस थी, क्या how could I can bring a change in this system on individual basis, मैं individually अपनी क्या effort put in कर सती हूं, कि मैं एक massive level पर change लाहूं मैं system का हिस्सा बन जाओं, क्योंकि आप जब तक कुछ system का हिस्सा नहीं बन जाते हैं, आपके अंदर DCN making powers नहीं होती तो वो मेरी inspiration थी, एक individual based person जो के massive change लाहे हैं, वो inspiration मुझे यहां तक लेका ही और वो ही मेरी actual cause भी है आपने इसना बताया कि आपके sister ने CSS attempt किया, वो अनफॉटनेटली वो clear नहीं कर पाई तो किया, what was this, a redemption वाला जीम था कि हाँ जीए, अब उनने नहीं clear किया तो मैं तो करके देखा हूंगी, what was it? यह क्या motivation किया थी, what was the thought, जब बिल्कुल इने शेयर किया कि this is the path I am going to choose नहीं, it was never a competition exactly, actually जो मेरी इसके जो back end पे चीज थी वो ये थी, कि this is something to be achieved वो, she had attained good marks, वो, she was flunked in a subject only, वो कर सकती थी, but she was married immediately after her exam तो वो चीज यह थी, कि मैं अगर अपनी capacity में इसको कर सकती हूं और यह कच्छी field है, administrative मेरी faculties थी, जो मुझे अपने अंदर दिखती थी, तो इसलिए में इस चीज को चूज के, it was never competition अच्छा, women as an administrator, I am not going to attach any specific, any generic quotation to it, लेकिन हमारे मौश्रे में, women as an administrator, बहुत कम देखी जाती है, so how do you see it? यह actually, glass ceiling, एक effect है, जो नहीं होना चाहिए, हमें stereotypical thought को ब्रेक करके, हमने आगे जाना है, और I think I am the icebreaker, मैंने एक decision लिया हूँ, और मैंने आज society को, मैंने एक living example दिये के female can be administrators और बहुत सारी ऐसी examples है और भी, और मुझे यह लगते है कि यह stigma ब्रेक हो रहा है, यह, no doubt about it, यह stigma ब्रेक हो रहा है, अब हम आपके मजीद जो पहले initiate जिस तरह आपने किया CSS की तैयारी जो शुरुआत की, वो क्या process है, कि एक layman आपको देख रहा है, जो एक CSS aspirant आपको देख रहे है, जो कि CSS करना जाते है बट उनको नहीं पता, they are lost, कि CSS की तैयरी का अवास कैसे किया जाए, उनके बारे में आप क्या कहेंगे, उनको क्या advice देंगी, मैंने जब start किया था, तो मुझे initially कुछ teachers मिले थे, मैंने किप्स academy join की थी और उसमें मुझे एक teacher मिले थे English के, उन्होंने मुझे suggest किया कि आप किप्स join कर लो, तो you would have a great experience there, तो मैंने वही थाट किया, पर मैंने academy join कर दी और पिशावर मैंने क्यूंके थी, वह प्लेस मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी, वहां का academic setup था, तो मैंने लहोर मूफ कर लिया, लहोर के अंदर जब में आई, तो आपका बता है academy के अंदर एक proper एक mushroom growth of students होती है, वहां पे एक academy culture है proper, तो उसके अंदर मैं अपनी जगह नहीं बना पारी थी, मैं अपने आपको एक misfit समझ रही थी, तो वहां पे जब आप एक mission के लिए निकलते हो, तो वह क्या एक follow curler केता है कि when you go for something good, everything in the world conspires in your favor, तो इसी मेरे favor में ये एक conspiring चीज आई, कि मुझे step by step, मुझे ऐसे teachers मिलते गे, जिन्होंने मुझे अपनी एक milestone अचीव करने में help किया, और उन में सबसे बड़ा नाम जो है Sarajaz के, during my compulsory subject preparation, I met him and I found him a great person indeed, वो, मतलब में उनको जितना भी appreciate करूं, it's beyond words में, अलफाज में उनको नहीं कर सकती, because I have seen his dedication not towards me only, but towards all his students, he helps his students beyond any interest, कोई वो अपनी full dedication से students को help out करते हैं, और यही चीज जो basic difference है, अकैडमी के अंदर और जो एक mentor आप पकड़ लेते हो, के अकैडमी आपको तब own करते हैं जब आप successful होते हो, वरना तो आप एक उस mushroom growth का हिस्सा हैं, जिसमें आपकी कोई recognition नहीं है, जो आपका mentor होते हैं, वो आपको उस वक्त own करते हैं, जब आप कुछ भी नहीं होते हैं, जो आपको इस चीज की एक trust building कराता है, के नहीं, you can achieve it, you have the potential, और यही सारी जो एक encouragement थी, यह सारी एक mind mapping ती, जो sir ने मेरे साथ की, और में at the end of the day I landed. What is the main highlight of your whole journey? इतना लंबा जो आपके preparation से लेकर आपके शेजिस का exam क्लियर करने तक की जो journey है, इस सबकी जो एक highlight है, कोई interesting moment, or something you have been through, कोई एक ऐसा barrier जो आपने cross किया, or you are like really proud of it, क्या scenario क्या है? एक interesting scenario है, मैंने September के end में I decided to opt Punjabi, हालांके I am पखतून person, मैं पठान बेग्राउंड से belong करती हूं, और मैंने पश्टो को as a subject मैंने प्रिपेर किया था, और मैं बिल्कुल उसके all of a sudden, मैं बिल्कुल all together, एक different direction के अदर चलीगी थे, Punjabi मेरा language नहीं है, और मुझे वो आती भी नहीं है, और जो एक written, राइट अप चो होता है, आपने लिखना होता है, पंजाबी के लिए उसके अंदर एक मैचूर पंजाबी जो होती है, वो आपको mark scan कराती है, उसके लिए मैंने बड़ी effort की, मैंने अपने जितने पंजाबी दोस्ते, उनसे help ली, और पंजाबी की alphabets को, जितना भी उसकी dictionary है, वो चीज़े में अपने दोस्तों के साथ कंसर्ट की और विदिन अमन्थ, मैंने पंजाबी को प्रिपेर कर दिया तो, और alhamdulillah, मैंने पंजाबी में 70 प्लस score की हैं, वाँ, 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 यहाँ पर आपने बात की, सब्जेक्ट के चूज करने की, जो एक नए CSS एस्पेरेंट होता है, उसके जेन में यह सवाल भी बहुत ज्यादा चनम लेता है, कौन से सब्जेक्ट ऐसे हैं, जो उसकी फेवर में होंगे, और उसके कौन से सब्जेक्ट चूज करने चाहिए, तो आपने अपने सब्जेक्ट कैसे चूज की और एक क्या क्राइटेरिया होता है, कि आपको अपने हिसाब से किस तरह सब्जेक्ट चूज करने चाहिए, सब्जेक्ट सेलेक्शन जो होती है, बहुत इंपॉर्टन पार्ट होती है, जब आप से एसस के अंदर आपने एक फुर्स्ट स्टेप रखा होता है, तो और अकैडमी का इसमें एक बैनेफिट है, वह यह होता है कि वह आपको सब्जेक्ट सेलेक्शन के ऊपर थोड़ा सा गाइड कर देती है, अब सब्जेक्ट सेलेक्शन के अंदर दो चीज़ें इंपॉर्टन यहां तो आपके परस्नालिटी आपकी इंक्लिनेशन क्या हैं आपके इंट्रस्ट क्या हैं, दूसरी चीज़ आपने यह देखनी होती है कि सब्जेक्ट का स्कॉरिंग ट्रेंट क्या चल रहे हैं, तो यह दो चीज़ें जो होती हैं वह आपको आगे बहुत सारी बेरियर्स क्रॉस करने में हेल्प आउट करती हैं, आपका रिटर्न का स्कॉर बहुत ज़्यादे इंप्रूव करती हैं, हम, सभी है, अच्छा अच्छाओ, स्कॉर्ण के जिस सरह आपने हम करें हैं तो, अकेडमी कल्चर वर्सस पर्स्नल मेंटरिंग अफोर्स आपने पर्सनल मेंटॉरिंग को जाधा चुज किया धूनों के प्रोज और अगर हम बात करें तो, तो वाट इस यूर थाट अबाट इस जो बिल्कुल फ्रेश ग्राजुएट्स होते हैं और जिनकी यह थाट होती है कि उन्होंने सीएस के अंदर एक्सल करना है तो उनके लिए अक्याडमी जो वह इंपॉर्टन पार्ट है क्योंकि अक्याडमी के अगर हम प्रोस की बात करें तो अबिसली हैं डेफिनटली हैं सबसे पहले यह कि आपकी सब्जेक्ट सेलेक्शन के अपकी हल्प हो जाती है सेकंड तिंग है कि आपका एक्सपॉयर जाद हो जाता है आपको जब आप डिफरेंट लोगों से मिलते हो तो आपको ज्यादे चीज़ें आपकी अंदेस्टेंग के अंदर हो जाती है जो इसके अंदर तीसरी चीज है वो यह का पर डिरेक्शन मिल जाती है कि आपने यहां से कैसे चलना है आगए तो अगर इसके हम ऑपोजट चले जाएं अगर इसके जो नेगेटिव साइड है कि सबसे पहले तो अकैडमी में आपको पते है एक मश्रूम ग्रोथ अफ स्टुडेंट से के स्टुडेंट इतनी ज्यादात में होते हैं वहां पर ना टीचर को समझ जाती है और ना स्टुडेंट को समझ जाती है सेकंड चीज़ गुड कॉंटेंट के उपर गाइड नहीं किया जाता आप अकैडमी के अंदर आप सारा दिन चक्कर लगाते रहते हैं लेकिन आपको यह समझ नहीं आती है कि हमें अच्छा कॉंटेंट कहां से मिलेगा और जो तीसरी चीज़ होती है वह यह कि आपकी अवै पासिंग रेशो है वह बिल्कुल 2.5 प्लस प्लस यह बहुत मीगर अमाउंट है यह इसलिए अगर हम देखें अकैडमियों में लागों के हिसाफ से स्टुडेंट साते हैं तो क्यों अगर वह एकैडमी से 300 बच्चा कर सकते हैं तो वह बाकी के लागों बच्चे क्यों नही आपकी असेस्मेंट्स की जाती है और नहीं अकैडमी आपको ओनर्शिप देती है तो यह बैसिक चीज़ें जो नहीं होनी चाहिए और अगर उस अकैडमी के अंदर से यह चीज़ें आप रिमूव कर दो और अगर आप प्रॉस वाले एस्पेक्ट पे ज्यादा काम करो तो सबस्क्राइब करने के लिए हैं सबसे पहले आपको डिसेप्लेंट होना बहुत जरूरी है सेकंड चीज़ें इसके अंदर डेडिकेशन बहुत जरूरी है और जो थर्ड मोस्ट इंपोर्टन है वह आपकी कमिट डिटर्मिनेशन आपने एक कॉस को पकड़ लिए उसके उपर आपने स्ट्राइजी प्लैन करने अपना रोड मैप डिजाइन करने और उसके साथ आपन आपने लूस करते जाना है अपने डिस्ट्राइक्शन अगर आपके रास्ते में आगे तो फिर आप अपने लिए बेरियर्स करते जाओगे इसमें आपने यह करने हैं कि यह बेसिक जो तीन चीज़े मैंने बताई है इसके उपर काम करें और अपनी डेडिकेशन अपनी दे पांचे मैंने बाद साथ मैंने एक साल बाद जॉब आफर हो जाती है और यह एक बहुती कॉमन रूटीन चलती है बहुत सारे लोगों के साथ क्या अपनी 얼마 दे गाव जोपर कgone एक जर्नी उसको क्या देगी? अच्या जो इनिशेल जो तीन चीजे में आपसे डिसके सिक्ष ख़िए जो आपको यह तीन साल की जो एक थाट ना उससे बाहर निकाल देती है आप एक cause के साथ dedicated हो, अगर आप उसमें तीन साल भी लगा देते हो तो obviously आपको पता है कि मैंने इसको full dedication दिये तो यह मुझे return करेगा और अब यही देख लें अगर आप result की ratio देखें तो वह इसलिए कम है कि दर्मयान में लोग छोड़ जाते हैं, persistence नहीं है उनके अंदर, जब जो persistence नहीं show करता तो obviously वहाँ dedication ही लेक कर रही होती है, तो फिर result is the same एक major flaw के लें या major routine के लें कि जो बच्चे css की तयारी कर रहे होते हैं यह होता है कि graduation होती है, graduation के बाद, एक साल लगाते हैं, डेट साल लगाते हैं, पढ़ते हैं, css के लिए css में appear होते हैं या नहीं होते हैं, उसमें यह होता है कि बीच में job offer हो जाती है, या कोई और distraction जाती है, लड़कियों के लिए शादी हो सकती है, या कुछ भी वो distraction हो सकती है, और उसके बाद उनका वो path हट जाता है, वो css की तयारी छोड़ देता है, और इस सारे mindset में एक चीज एक और factor भी role play करता है, एक uncertainty का factor भी role play करता है, कि what if, कि हम एक साल या दो साल या तीन साल और css के लिए appear हो, लेकिन तीन साल में भी अगर हमारा css clear ना हो, तो how is it कि यह जो journey कर रहे है, it is worth it, so आपका इस बारे में क्या ख्यात है, जो css की journey obviously वो बहुत एक lengthy journey है, बड़ा एक lengthy process है, आपको तीन साल लग जाते हैं, लोगों जो दो तीन तीन अटेंट से थे उनके तो around six to seven years लग जाते हैं, तो obviously certainty का factor जो है, वो यह है कि इसमें लोग certainty लूज कर जाते हैं, और उनके ओपर जो overwhelming एक uncertainty आजाती है, उसका impact बहुत जादा आते हैं, यह चीज़ मेरे साथ भी होई, मेरे ही, alhamdulillah मैंने first attempt में इसको clear किये, लेकिन मेरे भी ऐसे demotivating phases आते थे, ज इसमें मुझे यह लगता था, कि obviously मेरे three years at stake है, और यह चीज में अपने teacher sir Ajaz से discuss भी की, लेकिन आपको एक track पर रखनी के लिए, जो बहुत एक optimist चीज होती है, बहुत यह आपको motivate कोन कर रहे है, वापका guide case है, तो कोई एक ऐसा face discuss करेंगी, कोई एक ऐसा demotivating phase, जिसमें आ office शुरू की, अच्छा यह कोई एक इसके अंदर incident नहीं है, इसके अंदर बहुत सारे हैं, वो preparation के दोरान भी होते हैं, वो आपका return exam देने के बाद भी होते हैं, वो आपका interview देने के बाद भी होते हैं, और यह जो phases ने चलते रहते हैं, जब तक आपका एक final result डिक्लेर नही बहुत जाएं, लेकिन उसको मैंने ओर कम किया, और कम मैंने कैसे किया, मैं सर एजाज के साथ में एक consultation रभ देती थी, मैं उनसे request करती थी, सर आप मुझे time दें, कि यहां पे मेरा एक आगे एक break आगे, इसके आगे मैं नहीं जा सकती, वहां पे सर मुझे motivate करते थी, सर मुझ हैं, वहां मैं छोड़ देती थी, और मैं जो personal मेरी likings की बुक्से में वहां पढ़ने लग जाती थी, तो यह है कि आप सोचते हो, कि आप की three years take हैं, और यह फिर एक मेरा एक for sure चीज होता है, हम normal human beings हैं, और यह फिर जाते हैं, लेकिन at the end of the day, जो आपकी एक commitment होती है, वहां आपको वहीं पे खड़ा रखती है, वहीं पे persistent रखती है, और वहीं पे आपको dedicated रखती है, हमारे बहुत सारी students हैं, जो कि financially well off नहीं होते हैं, और graduation के बाद specifically, students भी और उनके parents भी, वह expect करते हैं, कि वह financially support करेंगे, अपनी family को भी और खोद को भी, और एक जो burden है वो lift off होगा So, कुई ऐसे जो students हैं, जो कि इतने financially well off नहीं हैं, और of course, जब CSS की आप तयारी करें, एक सो दो साल का अर्शा या जिसरा भी एक duration है, उसके अंदर, I don't think के आप बहुत ज़्यादा अपना focus time अपना कहीं और divert कर सकते हैं, तो how do you think के ऐसे लोगों को किस तरह manage करना चाहिए? इसके अंदर जो आप अपना full on time देंगे, वो आप written preparation को जरूर देंगे, क्योंकि वो written आपकी destiny determine करता है, जब आप written exam दे रहे हो तो at least आपको अपने एक साल जो हो फोरसेक करना पड़ेगा, आप जब written exam दे दे तो उसके बाद you can go, आप कोई भी job को ले सकते हो, आप कोई एक अपना जो वो time में उसको positively outspend कर सकते हैं, क्योंकि interview preparation जो होती है, वो बिल्कुल एक साल की बाद होती है, अचा एक और question मैं आप से करना चाहूंगा, और बहुत important question है, CSS करने के लिए अखबार पढ़ना जरूरी है, जरूरी नहीं है, क्योंकि हम लोगों के अंदर ने ये चीज़ एक thought हमारी minds के अंदर इंटरंच कर दी है, कि नहीं अखबार पढ़ोगी तो CSS, definitely अखबार एक important element है, लेकिन वो एक stage आती है, जब उसको आपने पढ़ना है, उस स्टेर क्रोस करनी होती है, एक step क्रोस करनी होती है, तो CSS के लिए ये है, अब मैं जब इनिशली आई थी, तो मैं भी news papers के बीचे, मैंने लोगों से चैसे सुना था, लेकिन जब Sir Ajaz ने मुझे गाइड किया, कि नहीं हमारी strategy होगी थोड़ी सी different होगी, और fortunately Sir के साथ मेरा interaction ब करो, जो newspaper होती है, वो complimentary होती है, वो उसको compliment करती है, और वो आपके opinion को ज्यादा enhance करती है, तो ये एक जरूरी चीज है, जो लोगों को समिझ ने चाहिए, अच्छा इस ही को हम आगे लेकर चलते हैं, और आपकी ज़रा strategies crack करने की कोशिश करते हैं, कि किस तर आपने CSS clear किया, ताके हमारे viewers और CSS aspirants हो है, उनको भी help हो, सबसे पहले तो मैं ये पूछना जोँगा कि एक English का subject होता है, English language का subject होता है, उसके अंदर सबसे ज़्यादा queries आती है, students की, और उसमें बहुत जादा students feel भी होते हैं, और बहुत अच्छे तरीके से उसको कर नहीं पाते हैं, और you being from like, आपका तालोग KPK से है, और आपने किस तरह इस difficulty को जो है, वो deal किया, English वो बड़ा एक important pillar है, CSS examination का, अब इसके अंदर आपने 12 papers देने, और सारे के सारे आपने definitely English में देने, तो उसके लिए आपकी English को, एक maturity level उसका होना बोट जरूरी है, अब हमारा problem क्या होते है, जुट स्टूर्ट्स अकैडमी के अंदर आते हैं, तो उनकी basic English वोट जदा बीक होती है, और वहां पर पढ़ाया जाती है advanced technique, तो स्टूर्ट्स वोटे वहां पर उस चीज के साथ उसकी compatibility नहीं बनती है, तो यही सबसे बड़ी जोए, एक cause बनती है, इतना बड़ा जो failure ratio है पाकिस तो वो चीज जो थी उसने कहीं back of the channel मेरी English को एक level of maturity दिया था, यह unconsciously था, क्योंकि मुझे इस चीज की awareness नहीं थी, कि मैं जब लिख सकती हूं तो वो अच्छा हो सकते है, तो जब मैं फील के अंदर आई, जब मैंने study करना start किया, तो obviously content जब मुझे मिल गया, और जब मैं इ तो अच्छा है एक जब मैं टाथ जब मैं इस चीज दिखिती थी, और यह चीज मुझे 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 रिया कराई टीचर्स ने और यह एक राओ मैप तो जब मैं जब लिखने की भी स्चिन है कुछ लिखा निटने क्षैरी कुछ लिखती निग दिखती हैं तो वो दो सब्सक्राइब शरीरिय एक्रणा के निल्द है अगांप एक्वार्ट यह रखा की जलिए लंद एक्वार्टिकरे प्रणा कम दिश्पाम सब्सक्राइब इस प्रच्णा करें पत्रणा क्या शीज छीडियो जीशिन किताब मुझसे बहुत ज़्यादा लगाओ नहीं है हम फेस्बुक या इंस्टाग्राम या सोशल मेडिया जो भी है उसके उपर मारा इटेंशन स्पैन बहुत कम हो गया है कि हम बस त्री लाइनर बार लाइनर पढ़ते हैं पूरी फुल फ्लेज़ बुक है जो टाइम मांगती है जो इन्वेस्मेंट मांगती है आपके टाइम का आपके एक पूरे रूटीन का वह हम नहीं दे पाते हैं और वह थोड़ा सा बढ़के उसके बाद उसको छोड़ देते हैं तो आपने अपनी रीडिंग हैबिट किस तरह से स्टार्ट किया और लाइक क्या फैक्टर जोर प्लेगी है जिसने आपको बुक रीडिंग की तरफ राविक लिया अच्छा मुझे यह लगता है यह बुक रीडिंग का थोड़ा से एक नेच्रल आपकी वी एक इन्क्लिनेशन होती है कि किसी बच्छे को बुक अच्छी लग रही होती है कोई एक डिजिटल चीज की तरफ जल जाते है तो मेरा इन्ट्रस्ट था थो भुक की तरफ तरफ ता, फिर सेकेंड चीज यह थी कि अब इसको ज्यादा एन हैंस किया हम एक फ्रेंड्स को गूप रहता था तो हम आपस में बुक्स एक्स्चेंज करते थे जो मैंने पढ़ी तो हम एक दूसरे को दे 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 थे एक्स तो यह हो जाता था, बहुत सारी बुक्स हम एक शौर्ट स्पेन अफ टाइम में पढ़ लगते थे, क्योंके वो बुक हमने वापिस देनी होती थी तो वो एक जो हमारे एक टाइम टार्गट होता था तो उसकी वज़े से मुझे लगता है एक मेरी रीडिंग हैबिट और जादा स्ट्राउंग हो गई और दूसरी चीज़ यह है कि हम एक बड़ी डिजिटल लाइफ की तरफ मूव कर गएं लेकिन स्टिल अगर आप बुक रीडर हैं तो वह चीज़ आपको उसमें बेरियर नहीं ला सकती अभी भी में आउनलाइन बुक्स मतलब आपने बास डाउनलोड करती हूं फोन के अंदर और में उसको पीडिएफ में रीड करती हूं जो भी मेरे इंट्रस्ट की बुक होती तो यह चीज़ नहीं है कि अगर आप मुबाइल की तरफ चेलेंगे तो आप बुक रीडिंग से दूर होगी हैं आप अपने लिए उपर्चुनिटीज कर सकते हैं हर फिल्ड के अंदर हैं यहां पर थोड़ी सी एक परस्टनल सजेशन क्योंकि आई उस्टू रीड बुक्स उससे पहले हो लेकिन ग्राजुली क्या हुआ कि वो स्टैमि nord होता होता बशutbers बहुत कमो गया के व эти तो अपने अपर बहुत कि इस टीन से चार पेज़ तो पड़क Argentina fällt ज़्या लागए किसे पहले आप अच्छी बुक चूज करें अच्छी बुक से क्या बॉर्ण या ज्यादा जिसके अदर आपकी अडिस्टाइड नहीं बंदरी ओविसल्य आप बोर हो जाएंगे और बोर हो आपने किताब छोड़ देनी वह किताब का छोड़ना आपका स्टैम्ना डिक्रीज क कर रहोते हैं तो आप फ्रेंड्ली वुक्स उठाएं और यह एक्जैक्टली मेरे साथ किता क्यूंके में जो थी वह में नॉवल्स पढ़ती थी तो नॉवल्स ज्यादा इंट्रस्टिंग होते हैं तो जब मैं इन बुक्स की तरफ आगई तो आप थोड़ा सा आपका स्टै कर देगी क्योंके मैंने उसको छोड़ देने तो यह एक मेरी सजेशन है कि आप लोग अच्छी किताबे पढ़ें अच्छा आप बुक्रीडिंग मी करती रही है उसके साथ थोड़ा बहुत लिखती भी रही है आर्टिकल्स भी रिखती रही है लेकिन कुई एक ऐसा स्टु पर कश किस निए पर बुक्राइमंट से रही है ऐक किस तरह हो सकती है तो आपकी बेसित ने स्टॉग याख जएगी है अब होता है कि एक बेसिका बीज्चे हो सकते हैं आपक कrix बच्चे य ई सॉतीर चाही है तो रहीज किस जब क्योंशन बएटिशन के अपर के प्रोग कर तो आप एक साल दो साल पहले तो आप सोचते हैं उसके दुरान आप लोग ये कोशिश करें ये मेरी एक सजेशन है कि आप अपनी बेसिक इंग्लिश इंप्रूव करके हैं आगे ऐसे पास करना मुश्किल नहीं है ऐसे कि एक प्रॉपर टेक्नीक है और उसको फॉलो करें एक सब्सक्राइब करें तो अच्छा राइटर होना या अच्छा पॉइट होना यह इस चीज के साथ कहीं भी कनेक्टिड नहीं कि आप इससे पास नहीं कर सकते हैं इससे पास करना इस वेरी सिंपल तिंग सब्सक्राइब अच्छा प्रॉपर लेकिन आगें पाक स्टडीज का पेपर आता है और हमने पी टीबी की वही पुरानी बुक्स पड़ी है जिसमें सो कॉल्ड सोचल स्टडीज पढ़ाई जाती है और पाकिसानी हिस्ट्री सोपाइब पढ़ाई जाती है दो यह तिंग के यह जो इतना न अच्छा जो सिर्फ पीटीबी की बुक्स पड़ता आ रहा है और उसके बाद उसने इंटर किया है और वही उसी तरह का एक पैटरन जो है वो जो सारा नॉलेज बिल्ड़प हो रहा है इस अनॉफ तो क्लियर पाक स्टडीज का पेपर इन सी एस नहीं बुक्स लेकर बुक् इस एक उपर के उपर आपको हड्ली एक और पीड मिलेगा अगर वो चीज आप जाके किसी अच्छे रिसर्च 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 आर्टिकल के अ अंदर देख रहे है तो डेफिandly वहां पर उसकी बेसिक्स होंगी रहा उन पर उब thuजीर उपनिंशें तो सारा one and all package आपको जो है वो उस एक रिसर्स आर्टिकल के अंदर आपको मिल सकते हैं सारी चीज़े आपको एक compact प्लेस पर मिल जाएंगी है आप लोगों ने relevant होना बहुत जरूरी है हम sweeping statements पास करते हैं पेपर के अंदर आपका जो किसी भी जो स्टुड़ेंटेंस के अंदर अगर वो कोई भी पेपर कर रहे हैं अगर वो पाकिस्तान अफेरे करन्ट अफेरे ऐसे का पेपर एवन आपने आप जब डाइग्रेशन के अंदर जाले जाते हैं डाइग्रेशन के क्वेस्टन और होते हैं और आंसर कुछ और होते हैं और हर जो statement होती है उसके साथ justification लेग कर रहे होते हैं जब तक आप इसी चीज को justify नहीं करते तो वो चीज उस तरह impact create नहीं करती एग्जामिनेश के तो अपना जिस्टिफिकेशन लेवल अपनी अपीनियंस को स्ट्रॉंग रखें और जब आप मल्टिपल सोर्सिस को पड़ते हैं अच्छे रिसरेच आर्टिकल्स पड़ते हैं अच्छी बुक्स पड़ते हैं तो वो बिल्ट अप हो जाती है अच्छा यहां पर हमारी बुक्स पड़नी पड़ेंगी डिस्पाइट कि मैंने पाकिस्टी का पेपर क्लियर करना है मेरे इसमें है नहीं मेरे इसमें इंटरस्ट है या नहीं है तो ऐसे सिनेरियो में हाव दियू थिंक के आइकन अचीव एच्छा पाकिस्तान अफेर से जो रिलेटेड बुक्स थी मेरे उसके अंदर आपको मिल जाती है वो ग्सक Daten होटे अप जो 9 message Monte County अपना time spine रखते हो उसके अंदर आप को यह सोचना चाहिए कि मैं smart शर्क सकता हूं यह मत्याओ है यह New Year hard work के साथ smart work भी आपना time को प्रडुक्टिव बणाने और कपसे कम में ज्यादा से ज्यादा काम लेने अगर आप 400 300 500 की बुक पर ने बेट जाते हैं और आपका सारा दिन उसमें निकल जाते हैं आप उसी से रिलेटेट कोई अच्छे रिसर्च आर्टिकल उठाओ तो वह आपको ज्यादा प्रोड़क्टिविटी दे सकते हैं इस कंपेर डू लेंथी बुक जिसमें हर तरह के चैक्टर होते हैं वह डिफर्ट डाइमेंशन की बुक होती है तो वह उससे मुझे यह लगते है कि यह चीज ज्यादा सुटिबल है अगर हम क्रेंट अफेर्स की बात करते हैं अख़बार की भी हमने बात कर ली पार्क शेडिश की बात कर क्रेंट अफेर्स का कितना इंडेप्थ नॉलिज होना जरूरी है क्या हमें वाकी पता होना चाहिए कि जिम्वाब्वे का तीसरा सदर कौन था या जनेरिक क्वेस्टन एक माइंड में आ दे हैं कि यार आपको पूरी दुनिया के बेसिक बेसिक जो सदरों के नाम और उसके करेंट अफेर्स के अपने बहुत सारे मीडिय प्लैटफॉर्म के सथ कनेक्टेड रहें अब मैं CNN देखती थी New York Times को पढ़ें पड़ती थी फारन एफेर्स में पड़ती थी अब यह वह चीज़ें जब मैं अगर अपनी कोर्स रिलेड़ेड़ कांटेंट से में बोरो जाती थी तो मैं थोड़ा से न्यूज देख ली तो वह चीज़े करेंट अपडेट आपको देती रहती हैं उसके अंदर यह कोई रॉकेट साइं करेंगें एपसरें नियूज आयुजिए जब आप एक फील्ड के अंदर आते हो इसके अंदर काम करने स्टार्ट इव आपके इंटरस्ट तेवेलफ गोजाते हैं और इंटरस्ट आपको कररेंट अपडेट के सथ कनेक्टेविटी एंटर्क थे पहती है अंटर्स्ट तो यह जो जिनको cramming easy लगती है जो के उसको in-depth detail like research की तरफ नहीं जाना चाहते है जो किसी चीज़ को कुरेजना नहीं चाहते है और सिर्फ याद करना चाहते हैं और याद करके लिखना जानते हैं और वो अच्छा कर भी लेते हैं और बहुत सरे students ऐसे जो है वो अच्छे marks सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो अगर आम 2016 से पहले देखें तो थी क्रामिंग का फेक्टर था CSS के अंदर लेकिन अगर आप अब देखें पेपर बहुत ज्यादा अनलेटिकल कर दिये बिलकुल वो चीज़ से तो होती है लेकिन नहीं भी होती मतलब उसके अंदर आप उ इसके उपर आपकी वास्ट नॉलेग चाहिए जब आप पेपर अटेंट कर रहे हो तो यह है कि क्रामिंग नहीं सकते हैं अगर आप यह भी ट्वेंटी ट्वेंटी के एग्जेम उटाएं जेंडर स्टॉडिस के पेपर देखें क्रिम नॉलेजी का देखें पिर आयार पॉ बोड़ा स्ट्रिक्ट मार्क होगा अच्छा कितना लंबा ड्यूरेशन था आपकी स्ट के प्रेपरेशन का मैंने फेबरेटी ट्वेंटी एटी में में ग्रेजुएट कर लिया था उसके बाद मैंने सून आफ्टर माइड ग्रेजुएशन मेंने अकैडमी जॉइन कर ली थ उसके बाद मैंने उसको छोड़ दिया था क्योंकि कुछ ऑफ्शन सब्जिक्ट से जिनकी अंडिस्टेंडिंग मेरी अकैडमी में नहीं बन रही थी तो मुझे वेस्ट ऑफ टाइम लग था वहां पर तो मैंने पिर सर इजास के साथ अपनी एक स्ट्राटेजी प्लेन की औ और मेरा ख्याले जुलाइ का मन था जुलाइ से मैंने अपनी प्रॉपर प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दी थी और डिसेंबर में मैंने मौक्स दे दिये थे तो अल्मोस्त लाइक सब्सक्राइब करने के लिए इतने घंटे पढ़ना लाजमी है छे गंडे अपने साइट पर पूरे दिन के और उसमें आपने बस पढ़ना ही पढ़ना तो इसमें कितनी सच्चा ही है मैंने जो CSS है यह बड़ा एक लेंथी सब प्रोसेस है इसका पर्णमी बहुत ज़्यादा वास्त है नौलेज बेस्ट बहुत ज़्यादा अगर मुझे कोई क्वेस्टिन चार गंटे के अंदर याद हो रहे है हो सकता है किसी दूसरा कंड़ेट को ना हो रहे है मैं उसमें छे गंटे लेता हो या में ज़्यादा टाइम लेती हूं तो यह हर बंदे की अल्ला ताला ने एक सब्सक्राइब कर सकते हैं आपके रिलेशन्शिप्स कैसे एफेक्ट हो यह कि आप पढ़े और एक दम से आपके दोस्की कोल आती है कि हम लोग हम लोग घूमने पिरने जा रहे हैं या की फैमिली में पीन दावत है डिनर है तो उनको आप कैसे अवाइड करते हैं वो किस तरह से आप जिग जग जग तो उसको अचा फैमिली का जो सीन तो उससे तमया डिसेपियर हो गई थी क्योंकि मैं होस्टल चले गई थी और होस्टल में ने लाहूर में टाइम गुजा रहा हूं और ऑविसली होस्टल का लाइफ भी इटसेल्फ चैलेंजिंग था लेकिन उसने एट सम पॉइंट मुझ कि अगर कोई बड़ा अचीव करने तो आप डिसेपियर हो जाओ और जब सामने आओ तो आपकी सक्सेस आए और सेम एपन विद मी कि जब मेरा रिजल्ट आया तो जितने मेरे फ्रेंट से सब को पता चला और उनका यही था कि आपने बड़ा बलास्ट किया हम पे तो यह है क कि आप बलास्ट को सामने है यह था जाओ यहा जाँ आप से दिना जाओ भी देटिटल आप कम कर रहे हो इस सामने जाए दुन पर काम कर रहे हैं और यह हुआ फ्ट्टल्ट यह रजार बाद को सालने करें अगरें विद दूरान को अर इस सब जाए अजर बातकी जार नहीं मेरा बड़ा सपोर्ट सिस्टम बने एक तो मेरे पेरेंट्स मेरी सिस्टर्स और एक सर अजाज मतलब जब मैं ऐसा कोई डी मोटिवेटिंग फेज में चली जाती तो मैं सर को फोरन फोन कर देती सर नहीं पड़ा जा रहा तो सर फिर उसके बाद स्ट्राटीजी मुझे बता देते ते और दो दिन के अंदर अंदर में रिकावर कर देती ती और कभी ऐसा भी फील होता था कि नहीं करना चाहिए यह किसमें आ गए बस क्योंकि एक बड़ा लेंथी प्रॉसेसे तो मैं अपनी सिस्टर को मेरी बड़ी स सब्सक्राइब कर देते हैं कि वह चीज जो थी मुझे दुबारा से रिकावर कर देती थी तो कौन से ऐसे लोग हैं जिन आपके इस पूरे सफर को आसान बनाया है जब आप कुछ बिग अचीव करते हो उसके लिए एक सपोर्ट सिस्टम की जरूरत होती है और वह सारे को स्टुड़न्ट्स की फार्म में टीचर्ण की फ़ार्म में वह चीज आपको मिलती है तो मेरा जो सबसे पहले मेरे परेंट्स थे मैरी सिस्टर्स थीं जोनों पूद्ग हंगे protect में किया कि मैं जितनी भी लेंग तक जाकर ना एक गोल ऐचीव कर सकूं तूसरे लेफल पर च्रीमित वर तो डियनिक मईंकि पर आइंच निया दिरी नियरे आगए पुज जटनी मी गाइदेन्स थी रेलेटेट टू श्रीनिग वह सारी उन्हें मुझे गाइदेन्स प्रोवाइट कि और वह चीज मुझे लिड करती गिया है इसके अलावा मैं आपने English teachers का अबिसली, English एक important component है, तो उसमें मेरे दो टीचर्स हैं, एक में जाहरा हैं और एक सर अली इनाने, ये दो टीचर्स बहुत important रहें मेरी जर्नी के अंदर, क्योंकि इनके साथ मेरे interaction रहा है, related to my work, और इसके अलावा, जो मेरे टीचर हैं, पिशावर में, सर अतीक, he is a great teacher indeed, में एक special thanks बोलना चाहूंगे उनको, क्योंकि वो भी एक टीचर थे, जिन्होंने मुझे encourage किया था, कि you can be a position holder in the CSS examination, वो obviously certain reasons हैं जिसमें थोड़ा सा मुझे एक unfortunate situation हुई, लेकिन कि में वो top slot से नीचे आ गई, लेकिन, at the end of the day I did good, I landed in my desired group, Pakistan administrative services, alhamdulillah, और इसके अलावा जो last time में thanks करना चाहूंगे, में अपने colleagues को करना चाहूंगे, अपने दोस्तों को करना चाहूंगे, अपने batch members को करना चाहूंगे, जिन्होंने मुझे बहुत ज्यादा help out की during interview preparation, और जितनी भी मेरी एक जरनी रही है, उसमें जितना भी मेरा support system था, उन करना चाहूंगे, अच्छा, नेक्स जो मेरा आप से सवाल होगा, वो यह है कि CSS aspirants को subject choose करने के लिए बहुत ज़्याद मुश्किलात को सामने दरपेश होता है, और आपने इस तरह का है कि subject बहुत important है, और आपको अपनी personality के हिसाब से, अपनी skill set के हिसाब से subject चूज करने च चाहिए, अच्छा, इस में optionals के subjects होते हैं, उसके अंदर groupings की वी हर group से आपको subject उठाने पड़ते हैं, अब जो basic और बहुत important चीज है वो यह है कि आप कौन सा subject चूज करते हो, अब CSS के लिए जो एक myth भी है बनी वी है, और यह I think यह myth से ज्यादे reality है, कि scoring subject आपने उठाने हैं, क्योंकि जिस subject का trend अच्छा नहीं चल रहा होता, तो obviously वो आपको आगे जाके कहीं नहीं वो damage करता है, allocation है, अब basic जो चीजे regarding CSS optional subjects, आप अपने seniors को consult करें, आप जिस academy में जा रहे हैं, आप वहां से consultation लें, और फिर आप उसके पाद अपना interest उसके सथ मैच करें, कि वो च आपकी mental faculties के सथ मैच हो रही है, यह नहीं हो रही है, तो यह आगे जाके यह चीज़ आपको बहुत benefit दे थी, अब मेरा जो subjects हैं, उसके अंदर में पंजाबी opt किया, US history opt किया, जेनरे स्टुडीज और I.R मेरा subject था, अब international relations है, उसके एक trend चलता रहा है, कि वहां पे examiner hit करत है, इसके opposite to political sign से, वहां पे scores बहुत जाद अच्छे हैं, अब मेरे, even अगर देखा जाए, तो मेरे साथ ही exactly यह हुए, कि मैंने international relations ही opt कर दिया, हालांकि उसके scoring trend को इतना अच्छा नहीं था, अब उसने मुझे कहां पे benefit zone से बाइर निकाल दिया, कि जब मुझे subject हिट हो गय से उससे मुझे नीचे ले आया, लेकिन obviously साथ जो मेरे complimentary subject से, उन्हों ने मुझे वहां पे एक safe zone में डाल दिया, और मैं एक अपने जो desired group of Pakistan administrative services में ने उसी में ही land किया, लेकिन अगर कोई ASS student है, वो all together सारी strategy optionals की, वो अच्छी adopt नहीं करता, तो definitely वो problems face करेगा, तो इसलिए senior को consult करना मुझे जरूरी है, सही है, अच्छा, CSS की जर्नी है, वो आपकी personality development में क्या role play करती है, या आपकी personality traits है, वो CSS clear करने के लिए कितने important है, अच्छा, यह two aspect question है, obviously यह दोनों aspects बहुत important है, अगर आपकी CSS related आपकी personality traits है, आप वो traits है, वो आपकी persistence है, वो आपकी discipline है, वो एक mature learning है, तो वो चीज़ें, obviously there are definitely a prerequisite for cracking CSS, जो दूसरी चीज़ें के वो CSS में रह के आपके अंदर क्या change जाते है, तो वो भी बहुत जादे important चीज़ें, आप ग्रूम हो जाते हो, आपकी opinion ग्रूम हो जाती है, आप पहले से ज्यादा mature बात करते हो, आपकी personality development हो जाती है, आ पहले सारी वो चीज़ें, जो आपका stature, जो वो society के अंदर बहुत जादा हाई कर देती है, आप एक अच्छी position के अंदर stand करते हो, और लोगों के साथ जब आप interact करते हो, तो interaction आपका एक independent position के अंदर होता है, अच्छा, interview के मराहिल बहुत जादा कथन होते हैं, और बहुत इस हसाब से आपने interview को ऐसे design किया, कि आपने interview clear किया, इंटर्व्यू भी फिर bi-dimensional है, इसकी two dimensions होती है, एक तो आपने opinion यह जो course related चीज़ें, वो आपको सारी learning होनी चाहिए, second most important thing है, कि आपने अब यहीं पर भी डालम है, कि आपने English बोलनी है, और throughout English बोलनी है, और fluent English बोलन I am not a reliable candidate or reliable person to administer in the future, तो आपने सारा एक criteria English reset कर दिये, तो obviously English learning capabilities को enhance करना होते है, इंटर्व्यू के दोरान हम मैंने academy जाइन की जाएंगी वर्ल्टाइम्स, उन्होंने बड़ा language पे काम किया, students की, तो वहाँ जाकि मुझे अंदाजा हुआ कि मैं कहां stand करते हूं, और कुछ students तो जाएंगी स्केल से, बोलने वाले English की अच्छी जाएंप तो ऊसमें हमारी है थी कि हम इंटर्व्यू किस्टडी एक मैं ने अपने टीचर के साथ भी की ती, सार एजास के साथ, तो वहां पे हम मीटिंग प्लांस करते हैं, हम candidates होते हैं, हम एक टाइम टॉक्स होते ही जिसमे सब्सक्राइब करें तो एक जो एक सिटिंग एक्सपिरियंस था के साथ सर की प्रेजिंस में एक तो उसने से से मेरा ने मुझा चैनल थिगा झाल थेंड एक अनन आट आट राताक के दाख़ियां । इस अमचाइं प्रच प्रॉस्ट दू हाग सब कारें या रिएक्द प्र्ची करें और एक एड्मिनिस्टर करें बहुत ज़्यदा पर्क्स इन्वार्व होते हैं इस जॉब में अच्छ बेसिक रोल क्या होता है एक जब सीससे सब्सक्राइब कर लेते हैं और उसके बाद आपकी ऐलोकेशन हो जाती है थोड़ा एलोकेशन के प्रसक्स को जड़ा एक्स्प और यह ग्रुप स्टॉप डाउन लेवल पे हैं अब उसमें हर ग्रुप की अपनी एक रिस्पॉंसिबिलेटी है और अपनी एक डुमेन है जिसमें उसे सब्सक्राइब करना है जो मुझे ग्रुप मिला है वह है पाकिस्तान एड्निस्ट्रेटिव सर्वेसेज तो डेफिन और ज्यादे मेरी एफिशेंसी है यह जितनी मेरी रिलेटर तु मैरी नॉलेज़ वह ज्यादे इन्हान सजाएगी हम उमीद करते हैं कि इसी तरह आप हमारे नेशन के लिए काम करें और पाकिसान के वेल बिंग के लिए काम करती रहें कोई एक ऐसा स्पेसिफिक मैसेज जो को आप देना चाहेंगी वो आप जरूर हमारे एस्पेस को दीजे जितने भी यंग ऐसेस एस्परेंट से उनके लिए मेरी एक मेसेज है और यह सजेशन है कि आप अपने कौस के साथ अपने गोल के साथ कमिटेड रहें और अपनी जो डिसिप्लिन और डेडिकेशन है उसको कभी भी किसी डिस्ट्रैक्शन का हिसा ना मना है आपकी लाइफ में स्ट्रॉगल होगी आपको सीएस जर्णी के अंदर बहुत सारी एक स्ट्रॉगलिंग फेसिस का सामना होगा लेकिन उन स्ट्रॉगलिंग फेसिस को आपने ओवरकम करना है उसको ओवरकम करना है और उससे क्रॉस किये और उन बेरियर्स को क्रॉस करने के बाद जाके उनको उनकी स्ट्रगल हासल हुई है लेनी थैंक यू सो मच आपने हमें टाइम दिया और बहुत ही अच्छा इंटर्विव आपके साथ गुजरा है और मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी स्ट्राइश हमारे हमें तो बेlle जेकर करेंगे स्ट्राइब के लिए बीडियो में आप से मुलाकम कोगी साथ करूमर निकोर stool के परिया होँगे।